सर आखिरी के 50 दिन बचे हैं, मेरे को ये नहीं समझ आ रहा कि इन आखिरी के 50 दिनों में मैं एडवांस अकाउंट को कैसे क्लियर कर पाऊँ, मैं उसमें कैसे कॉन्फिडेंस लेके आ पाऊँ। मेरे को लग रहा था मैं कर लूंगा कर लूंगा, बट एडवांस अकाउंटिंग इतना ज्यादा सिलेबस हो गया है सर, मेरे को समझ नहीं आ रहा क्या होगा कैसे होगा। आपको पता है इस समय मेरे को ना इसमें टैक्सेशन से भी ज्यादा जिसमें डर लग रहा है वो एडवांस अकाउंटिंग है। तो मेरे को कृपा करके इसकी बताइए कि क्या करना है, कैसे करना है, कैसे मैं इसको क्लियर कर पाऊँ एडवांस अकाउंटिंग को आखिरी के पचास दिनों में और एटलीस्ट Exemption लेके आ पाऊँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब देखिए, आपको पता है कि जो हमारा एडवांस अकाउंट्स है बच्चे, जो हमारा एडवांस अकाउंट्स है, हाँ जी, हंड्रेड मार्क्स का पेपर है, आपके पास इसमें ट्वेंटी सेवन स्टैंडर्ड्स हैं और क्या है सर उसके अलावा मॉड्यूल थ्री है जिसके अंदर हमारे प्रैक्टिकल चैप्टर्स हैं। हंड्रेड मार्क्स के अंदर आपको पता है कि आपके थर्टी मार्क्स के आने वाले हैं एमसीक्यू, थर्टी मार्क्स के आने वाले एमसीक्यू और सेवेंटी मार्क्स का है डिस्क्रिप्टिव पेपर। ठीक है जी। अब सबसे पहले आपको क्या फोकस करना है, सबसे पहले ना ICAI ने जितने भी एमसीक्यू दिए हैं उन पे फोकस करिए और ये थर्टी मार्क्स जो है इसको कंफर्म करने की कोशिश करिए कि तीस नंबर की जो एमसीक्यू है ना इस पे कहीं ना कहीं आप थोड़ा सा मेहनत कर लें और अगर तीस नंबर के अंदर से आप पच्चीस सत्ताईस नंबर लेके आ पाए, twenty five to twenty seven marks, तो बिलीव मी सिचुएशन थोड़ी सी थोड़ी सी क्या बहुत अच्छी हो जाएगी। फिर आपको सेवेंटी मार्क्स में ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं। और इसको करने का एक ही तरीका है कि आप जो भी सब्जेक्ट, जो भी टॉपिक पढ़ रहे हैं, जो भी आपने टॉपिक पढ़ रहा है एडवांस अकाउंटिंग के अंदर, उसको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ना है। अच्छे तरीके से पढ़ना है यानी कि कंसेप्चुअल क्लैरिटी होनी चाहिए कि उसके अंदर से कुछ भी क्वेश्चन आ जाए, चाहे वो एमसीक्यू फॉर्म में आ जाए, चाहे वो कैसे भी आ जाए, वो आपको क्लियर होना चाहिए। एमसीक्यू आप तभी क्रैक कर पाओगे जब आपका कंसेप्चुअल क्लैरिटी बहुत अच्छा होगा। तो कंसेप्चुअल क्लैरिटी के जब करेंगे, जो भी हम चैप्टर्स कर रहे हैं, तभी जाके एमसीक्यू पे हम नंबर लेके आ पाएंगे, इस बात का ध्यान रखना। ठीक है जी। बाकी सेवेंटी मार्क्स को कैसे कंफर्म करना है उसके बारे में बात करते हैं। बात करो एडवांस अकाउंट्स की। यार एडवांस अकाउंट्स आपको पता है, मेरे को पता है कि लेंदी है, तो जरूरी थोड़ा है कि यार सारे चैप्टर करना ही जरूरी है, सारे चैप्टर करके ही पास हो जाएगा। भाई साहब इंपॉर्टेंट चैप्टर पर फोकस करिए। और ये मेरे को बताने की जरूरत नहीं है, अगर आपने मेरे से इससे पहले कोई वीडियो देखी है तो आपको पता है इंपॉर्टेंट चैप्टर कौन से हैं। देखो एडवांस अकाउंट में सबसे पहले मॉड्यूल थ्री पे फोकस करना है आपको। ये मैं चीख चीख के चिल्ला चिल्ला के कई बार बता चुका हूँ। मॉड्यूल थ्री बोले तो internal reconstruction, amalgamation, branch, buyback, preparation of financial statement, cash flow statement, यही तो चैप्टर है। देखो मेरे को पता है ये थोड़े से लेंदी है, बट इनको करना आसान है as compare to accounting standards, क्योंकि वहां पर सत्ताईस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है मेरे बच्चों, और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कहीं ना कहीं एक थ्योरी बेस्ड हो जाते हैं, प्रैक्टिकल थोड़ा वहां पर कम होता है और उसके लिखने का एक फॉर्मेट होता है। तो पहले यहाँ पर अगर मॉड्यूल थ्री कर लेते हो ना तो फोर्टी टू फिफ्टी मार्क्स का पेपर यहाँ से आने वाला है, और आपने अगर ढंग से कर लिया तो चालीस नंबर मिनिमम कहीं नहीं गए। Are you getting my point? उसके बाद अगर आपने कंसोलिडेशन कर लिया तो लगभग साठ नंबर का पेपर आपको यहाँ से आएगा और पचास नंबर के आसपास आपको यहाँ से आ जाएंगे आराम से। ठीक है जी। और उसके बाद अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ऐसा थोड़ा ना है कि बिल्कुल नहीं आते, A S one, two, three, ten, nine, उसके अलावा ट्वेल्व, सिक्सटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी, ये वाले अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कर लो जो आसान भी हैं और थोड़े से वेटेज भी ज़्यादा आती है, एग्जाम में आने की संभावनाएं ज़्यादा है। ठीक है जी। मैं बता देता हूँ, one, two, three, ten, twelve, sixteen, nineteen, twenty, twenty six, at least ये वाले अकाउंटिंग स्टार्ट कर लेना। देखो बहुत कम बताए हैं और बहुत आसान आसान बताए हैं, तो ये वाले अकाउंटिंग स्टार्ट कर लो। सबसे पहले फोकस करिए इंपॉर्टेंट चैप्टर पे। और देखो अब जब इंपॉर्टेंट चैप्टर पे फोकस कर रहे होते हो ना, तो उसके अंदर ऐसा मत करना कि कुछ कर रहे हो कुछ नहीं कर रहे हो, उसको बहुत अच्छे तरीके से करने की जरूरत है, बहुत अच्छे तरीके से। यानी कि सबसे पहले उसका कंसेप्ट समझना है, उसके बाद क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं और उसके बाद टेस्ट देना है। कंसेप्ट के लिए आपके पास फ्री कंटेंट भी है या फिर आपने कहीं से क्लासेस ले रखी होंगी, चाहे हमसे ले रखी हो किसी और से, तो कंसेप्ट तो वहां से समझ आ जाएगा। अगर कहीं से नहीं ले रखी है तो यूट्यूब पे हमारी प्लेलिस्ट बनी हुई एडवांस अकाउंट, आप वहां से भी जाके कंटेंट को देख सकते हैं। ठीक है जी, तो कंसेप्ट की बात हो गई यहाँ पर। उसके बाद आपको करनी है क्वेश्चन प्रैक्टिस। क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए आपके पास ICAI मॉड्यूल के जितने भी क्वेश्चन हैं, ICAI मॉड्यूल के अंदर जितने भी क्वेश्चन हैं, चाहे वो प्रैक्टिस क्वेश्चन है या प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, ठीक है जी, या फिर वो इलस्ट्रेशन है, वो सारे के सारे question, RTP, MTP, past exam, RTP, MTP, past exam, minimum five attempts के, मिनिमम, ज्यादा कर ले तो बहुत अच्छी बात है, पास्ट एग्जाम, ठीक है जी। या फिर, या फिर मेरे बच्चे perfect practice is the panacea for all, बोले तो ना आरटीपी करना है, ना एमटीपी करना है, ना पास्ट एग्जाम करना है, ना मॉड्यूल करना है, सिर्फ और सिर्फ परफेक्ट प्रैक्टिस बुक अगर आपने कर ली तो लाइफ जिंगल आला। क्यों? क्योंकि इसके अंदर सारे के सारे आरटीपी, एमटी, पास्ट एग्जाम पांच अटेम्प्ट के नहीं, आज तक जितने भी क्वेश्चन पूछे गए उस चैप्टर से वो सारे के सारे कवर हैं। और ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा सीक्वेंस और बहुत ज्यादा क्वेश्चन बढ़ा दिए गए हैं, बेस्ट मर्जिंग कर दी गई है। अगर एक क्वेश्चन ही बार बार घुमा घुमा के ICAI दस दफे पूछ रहा है तो उस क्वेश्चन को बता दिया भाई साहब ये क्वेश्चन दस बार आया है तो मोस्ट इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में आ गया, और आप इसे दो तीन बार बना लो इंस्टेड ऑफ कि एक ही तरीके के क्वेश्चन को दस बार करने से अच्छा रिवीजन के टाइम पे आपको बहुत ज्यादा आसानी हो जाएगी अगर आप पीपी बुक से करते हैं तो प्रैक्टिस तो। ठीक है जी। एक तो ये कि ICAI module, RTP, MT, past exam कर लो, और एक ये परफेक्ट प्रैक्टिस बुक हर एक सब्जेक्ट की आपके पास होनी ही होनी चाहिए, टू बी वेरी ऑनेस्ट। ठीक है जी, बहुत ज्यादा सस्ती है और इसके साथ आपको वीडियो सॉल्यूशन भी मिल जाते हैं, आपकी जिंदगी आसान रहती है। हर एक क्वेश्चन का आपका वीडियो सॉल्यूशन हो गया तो और जिंदगी में इससे ज्यादा चाहिए क्या। एमसीक्यू में आपको बता चुका हूं भाई साहब, जो चैप्टर कर रहे हो उसका एमसीक्यू एक भी ना छूटने पाए, जहां वो मिले, चाहे वो हमारे कोर्स में मिल रहा है, चाहे वो आपको ICAI की वेबसाइट में मिल रहा है, उस चैप्टर से रिलेटेड एक भी एमसीक्यू की प्रैक्टिस छूट ना पाए। कंसेप्ट बहुत अच्छे से तरीके से करना, तब जाके वो एमसीक्यू कवर होगा। उसके बाद टेस्ट, टेस्ट ऐसा देना है भाई साहब कि हर एक चैप्टर को जब भी आप कर रहे हो तो टेस्ट देते रहो साथ साथ। पेपर से पहले एटलीस्ट फाइव एमटीपी दे देना बेटा। मेरे को पता है इस बार का पेपर लेंदी आने वाला है थोड़ा सा, क्यों भाई साहब, सब्जेक्ट ही नया है और सब्जेक्ट ही लेंदी है, तो आपको पेपर लेंदी लगने वाला है। ठीक है जी। और 27 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से अगर ICAI थोड़ा सा भी पेपर घुमाता है ना तो आपको पता लग जाएगा कि एडवांस अकाउंट्स का पेपर का लेवल क्या होता है। तो इसलिए बता रहा हूँ पेपर थोड़ा सा लेंदी होगा, और वो कब डील कर पाओगे जब आपने अच्छे खासे एमटीपी दिए हो। तो एमटीपी जरूर देना जिसे आप चेक कराएं एक्सपर्ट फैकल्टी से, ऐसा ना हो कि खुद दिया खुद चेक कर लिया। तो टेस्ट जरूर देना है जिसको चेक कराना है। आपको हमारे कोर्स के अंदर भी वैसे चैप्टर वाइज टेस्ट मिलते हैं, ठीक है जी। अगर कोर्स है तो आपको कोई टेंशन की बात है ही नहीं, या फिर जहां से भी कोर्स रखा वहां पर टेस्ट जरूर अटेम्प्ट करना। कई बार टीचर आपको बोल रहे होते हैं बट आप मानते नहीं हो, तो टेस्ट देना बहुत ज्यादा जरूरी है। उसके बाद आती है रिविजन।
अपने नोट से रिवीजन करिए या फिर परफेक्ट रिवीजन बुक, जो आपको पता है इंडिया बेस्ट सेलिंग बुक है। वैसे अब आपके लिए यहाँ पर सुनहरा मौका, परफेक्ट प्रैक्टिस और परफेक्ट रिवीजन बुक का आपको कॉम्बो भी मिल रहा है, ठीक है जी। अभी अभी आया है combo of perfect practice and perfect revision, जो आपके लिए अवेलेबल है nine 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 triple nine के अंदर। तो आप ये कॉम्बो भी ले सकते हैं। परफेक्ट रिवीजन बुक के अंदर आपके सारे के सारे रिवीजन नोट्स हो जाते हैं, जिसको जिसकी रिकॉर्डिंग्स भी अवेलेबल है। Important question, unique question, master question मिल जाते हैं। पीपी के अंदर सारे के सारा पूरा पूरा क्वेश्चन बैंक मिल जाता है, जिसकी वीडियो सॉल्यूशन अवेलेबल है। तो अगर आप ये किसी भी सब्जेक्ट में दिक्कत आ रही है, और बाकी मैं तो कहता हूँ सब सब्जेक्ट का आपके पास पीपीपीआर तो होना ही चाहिए, बेस्ट स्टडी मटेरियल है, क्योंकि आप जो कंटेंट है, जो कंसेप्ट है, वो तो आप कहीं से भी पढ़ रहे हो, तो एक कॉम्बो ले लोगे जिस भी सब्जेक्ट में दिक्कत आ रही है, और हर एक का ले लोगे तो सुभान अल्लाह माशाअल्लाह बढ़िया हो जाएगा एकदम। तो इस तरीके से करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है यार, क्वेश्चन प्रैक्टिस, उसके अलावा टेस्ट और उसके अलावा रिवीजन। भाई साहब क्वेश्चन प्रैक्टिस और रिवीजन आपको यहीं से मिल रही है अगर ट्रिपल नाइन में, तो इससे ज्यादा फायदे का सौदा क्या हो सकता है, ठीक है जी। तो एडवांस अकाउंट्स को अगर आप ऐसे करोगे तभी हो पाएगा, अदरवाइज दिक्कत परेशानी हो सकती है।